कलर्स पर अधारित हुआ शो मधुबाला टीवी इंडस्ट्री का ऐसा पहला शो रहा था जिसमें बॉलेवुट की दुनिया की जलक शो के मेकर्ज ने दिखाई दी थी जिन्होंने अपने किरदार के बीच के रोमांस, फाक्टर, ड्रामा, एलिमेंट और जबर्दस्ट केमिस्ट्री के साथ शो को एक हिट शो बनाया था लेकिन दोस्तों क्या आप जानते हैं कि खबरों के मताबिक अब शो का सीजन टू आने वाला है जी हाँ, आप सभी को अब जल्दी मतुबाला का सीजन टू देखने को मिलेगा इसलिए आज के हमारे इस वीडियो को जरूर देखें हम आपको इस सीरियल के दूसरे सीजन से जुड़ी सभी जानकारिया देने वाले हैं कि शो की कहानी कैसी होगी, उनमें कौन सी स्चार कास्ट नजर आएगी और ये शो हमें कब देखने को मिलेगा अगर आप भी सीजन टू से जुड़ी इन सभी बातों के बारे में जानना चाहते हैं तो बने रहे हमारे साथ इस वीडियो के अंत्ताक और साथ ही मदुबाला सीरियल के लिए एक लाइक तो बनता है 28 मई 2012 को कलर्स पर मदुबाला सीरियल शुरू हुआ था जिसकी कहानी मदुबाला बनी दृष्टी धामी और सूपर स्चार आक्टर आरके बने विवियन डिसेना की जीवन रेखा पर आधारित थी जो भाग्य से मिलते हैं पर एक दूसरे से पहली मुलाकात के बाद ही नफरत करने लग जाते हैं पिर समय के साथ साथ दोनों की वो नफरत प्यार में बदल जाती है मगर जल्द ही शो में आरके और मदुबाला की मृत्ति हो जाती है इसके बाद शो में मदुबाला की बेटी की कहानी दिखाय जाती है जो आरके और मदुबाला की जीवन पर एक फिल्म बनाती है और उसी भी अपने सपनों का राजकुमार मिल ही जाता है इसी किसाद शो की कहानी खत्म हो जाती है अगर आपने शो पूरा देखा होगा तो शो क के अंत में जूनियर मदुबाला के प्रेमी राजा बने विवियन कहते हैं कि अंत नहीं है बलकि एक नई जीवन की शुरुबात है जोसे साथ जाहिर होता है कि शो का सीजन टू भी जल्दी आएगा और अब ये बात कहीं न कहीं सच होती नजर आ रही है क्योंकि हाल ही में कहानी मदुबाला और आरके की बेटी जूनियर मदुबाला की शादी के बाद के जीवन पर आधारित एक रोमैंटिक कहानी से शुरू होगी जिसमें रोमैंस ड्रामा और काफी ट्विस्ट देखने को मिलेंगे वहें बात करें शो की स्टार कास्ट के बारे में तो इस शो क कि दूसरे सीजन की खलपना विवियन डिसेन और दृष्टी धामी के बिना तो की ही नहीं जा सकती इसलिए तो उन्हें भी सीजन टू की स्टार कास्ट के लिए चुना गया है बताया जा रहा है कि दृष्टी धामी को जूनियर मदुबाला के किरदार में और विवियन को के प्रेमी राजा के किरदार के लिए चुना गया है वहीं बाकि स्टार कास्ट के नाम रिवील अभी नहीं किये गए हैं लेकिन दोस्तों आपको बता दे कि शो की कहानी पर अभी काम चल रहा है साथी सीजन टू के लिए चुनी गई स्टार कास्ट ने भी अभी किसी भी तरह कि कोई भी कनफर्मेशन नहीं दी है जिसकी वजह से अभी शो की कोई रिलीजिंग डेट नहीं आई है और लगता है कि आपको अभी शो को देखने के लिए थोड़ा इंतिजार करना पड़ेगा तो दोस्तों क्या आप भी मधुबाला सीजन टू में दरिश्टे धा में और व